दोस्तों स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में। इस बात का ध्यान रखिएगा, जो भी मैं चीज़ें यहाँ बताने जा रहा हूँ उसको एक बार समझिएगा। योग्यता क्या होती है, योग्यता किसी परीक्षा के लिए क्या होती है, किसी भी परीक्षा का एक ELIGIBILITY क्राइटेरिया होता है, यानी कि योग्यता होती है कि उस योग्यता को अगर आपने पढ़ा है या फिर आपने उसका शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र आपके पास है, प्रूफ है कि हाँ आपने वो शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता रखी है, तो आप योग्य होते हैं। सिंपल सा बात है। तो यहाँ पे BPSC ने हाल के दिनों में बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से TRE 1 और TRE 2 के दौरान टीचर्स की रिक्रूटमेंट लिया। यहाँ पे अलग-अलग विषय के अलग-अलग ELIGIBILITY क्राइटेरिया रहा है, यानी कि योग्यताएं आपकी हर सब सब्जेक्ट की हर विषय का अलग-अलग रहा है। तो यहाँ पर कंप्यूटर साइंस को लेकर जो है एक लंबी चौड़ी लिस्ट दी गई थी, मैं आपको वो लिस्ट भी दिखला देता हूँ। जो लिस्ट दी गई थी ये आपकी ELIGIBILITY को लेकर, ये वो लिस्ट है। जी हाँ, ये वो लिस्ट है जिसके जरिए जो है यहाँ पे आप चेक कर सकेंगे कि आपके पास अगर ये योग्यता है तो आप जो है कंप्यूटर टीचर बनने के योग्य हैं। लेकिन इस पूरी योग्यता में कहीं भी ये चीज़ें नहीं लिखी गई है कि आप जो है डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन है तो आप एलिजिबल हैं, कहीं नहीं लिखी गई है। ठीक है, यानी कि डीसीए वाले छात्र जो हैं अगर आवेदन करते हैं कक्षा 11 से 12 को पढ़ाने के लिए तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं ही नहीं, यानी कि आपको डिसक्वालीफाई किया जा सकता है। यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है दोस्तों, आज के 12 जुलाई के डेट में है ये, और ये जिला किशनगंज से अपडेट किया गया है, ये देखिएगा। और ये जिला कार्यक्रम पदाधिकारी ने इसको अपडेट किया है। और ये जो है जो भी छात्रा है यहाँ पे है ना, उनके बारे में अपडेट है। विद्यालय अध्यापिका है ये, बालिका उच्च विद्यालय धनी फुलसरा जो कि प्रखंड टेढ़ा गाछ के किशनगंज जिले में पड़ता है। ये 12 जुलाई का अपडेट है और यहाँ पर बोला जा रहा है कि विद्यालय अध्यापक के रूप में चयन के संबंध में ये सूचना है। सूचना क्या है तो उपर्युक्त विषय के अंकित करना है कि बिहार लोक सेवा आयोग की अनुशंसा के आधार पर आपका चयन कंप्यूटर शिक्षक 11-12 के पद पर किया गया है, यानी कि as a computer teacher 11-12 की क्लास टीचर ये हुई हैं। आपके द्वारा समर्पित शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों को मिलान के जांच के क्रम में यह पाया गया कि आप पटना विश्वविद्यालय के अंतर्गत मगध महिला कॉलेज से कला संकाय में स्नातक हैं। अब देखिए इन्होंने आर्ट्स में क्या किया है, इन्होंने अपना ग्रेजुएशन किया है, यानी कि कला से इन्होंने क्या किया है, अपना ग्रेजुएशन किया है। तथा इन्होंने क्या किया है, डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन किया है, यानी कि डीसीए किया है इन्होंने। ठीक है, अब उत्तीर्ण है तो विभागीय निर्देशानुसार जो विभाग का निर्देश है और कंप्यूटर शिक्षक के पद हेतु अपेक्षित अर्हता ये नहीं है।
तो अतः आपसे निर्देशानुसार कहना है कि उपयुक्त के संदर्भ में आप अपना पक्ष तीन दिन के अंदर रखना सुनिश्चित करेंगी कि निर्धारित अर्हता धरना धारण जो है ये नहीं करने के योग्य है, इस स्थिति में क्यों नहीं आपकी सेवा अब समाप्त कर दी जाए, यानी इनकी नौकरी चली जाएगी। तो अगर आप योग्य है ही नहीं, आपके पास योग्यता है ही नहीं, तो आपकी नौकरी तो जाएगी ही, चाहे आप प्रोविज़न पीरियड में पार कर चुके हों या आप जीवन के किसी भी पड़ाव में अपनी नौकरी को छोड़ने का ये खतरा मोल रखिएगा। ये ध्यान रखिएगा, कभी भी आपका नौकरी जा सकता है अगर आप ELIGIBILITY नहीं रखते हैं। आप यहाँ पे आएंगे और ये देखिएगा, ये जो है कंप्यूटर साइंस को लेकर जो है योग्यताओं के बारे में जानकारी दी गई है। मैं एक झलक आपको फिर से रिपीट कर देता हूँ, चूँकि बहुत बार इसके बारे में हमने आपको पहले भी बताया है। कक्षा ग्यारह से बारह की कंप्यूटर विषय में जो विद्यालय अध्यापक होंगे उनकी योग्यता क्या होगी। शैक्षणिक की बात करते हैं और प्रशैक्षणिक यानी कि आपके पास S T E T paper two का जो है क्लियर होना चाहिए, है ना, तो ये ध्यान रखिएगा। वो तो इनके पास था ही। तो यहाँ फिफ्टी परसेंट अंकों के साथ इन निम्न विषय समूहों में मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से प्राप्त उपाधि डीओसीसी में, है ना, ए स्तर का किसी विषय में स्नातकोत्तर के उपाधि के साथ आपका होना चाहिए। तो ये डीओसीसी ए लेवल का होना चाहिए और प्लस आपका मास्टर्स होना चाहिए, स्नातकोत्तर बोला गया, तो ये पहला हो गया क्राइटेरिया विथ कंप्यूटर का। यहाँ पर अगर डिग्री देखेंगे तो अगला है कि किसी अथवा अथवा मतलब कि इसके अलावा किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ए आई सी टी से मान्यता प्राप्त संस्थान से आप बीई या बीटेक हैं कंप्यूटर साइंस या IT में, अथवा अथवा यानी कि अगला है ना, या उसके समकक्ष भारत सरकार के द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से आपने डिप्लोमा कर रखा है, तो ये समकक्ष होना चाहिए। अब बीई बीटेक के समकक्ष तो डीसीए है नहीं, है ना, तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ये इसलिए भी ELIGIBILITY नहीं रखती इनकी। किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ए आई सी टी से मान्यता प्राप्त संस्थान से किसी स्ट्रीम में अगर आपने बी या बीटेक किया है, मान लीजिए मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल किसी भी में किया है, तो आप बीटेक है और तथा कंप्यूटर में पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा होना चाहिए, यानी कि पीजी होना चाहिए, ध्यान रखिएगा कंप्यूटर में आपका कंप्यूटर में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा होना चाहिए। तो डीसीए तो कोई पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है नहीं, ये तो डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन कहा जाता है, इसलिए यहाँ से भी ये चली गई। किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कंप्यूटर साइंस में स्नातकोत्तर मास्टर्स बोला जा रहा है, एम ई एम टेक किए हैं या आपने यहाँ पर जो है M E M tech in computer science या I T से किया है तो आवेदन कर सकते हैं, या फिर ऑब्लिक दिया गया है कि एम सी ए किए हैं या मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इसके समकक्ष कोई डिग्री की है, यानी कि मास्टर्स की डिग्री आपके पास है तो आप योग्य हैं कंप्यूटर साइंस में।
किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कंप्यूटर साइंस में स्नातक, है ना। अब देखिए कंप्यूटर साइंस में स्नातक जो है या बीसीए किए हैं, है ना, तो आप जो है योग्यता रखते हैं यहाँ पे, या समकक्ष किसी विषय में स्नातकोत्तर भी आपका होना चाहिए। तो बीसीए या समकक्ष किसी विषय में स्नातकोत्तर होना चाहिए। तो बीसीए के समकक्ष होगा तो भाई यहाँ पे अगर कंप्यूटर का देखिएगा तो उसका स्नातक यानी कि मास्टर का डिग्री मांगा जा रहा है। तो अब कंप्यूटर साइंस में स्नातक यानी कि ये बी बीटेक को ही स्नातक कहा गया है, ठीक है। बहुत सारे छात्र यहाँ पर जो है बीएससी इन कंप्यूटर साइंस करके और स्नातकोत्तर नहीं किए थे, तो स्नातकोत्तर करना ज़रूरी है इसके साथ, ठीक है, तभी आप एलिजिबल होंगे, यानी कि मास्टर्स होना चाहिए आपका किसी विषय में तो आप एलिजिबल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से भी ये ELIGIBILITY नहीं है, चूँकि इनका आर्ट्स में यहाँ पे है जो छात्रा है और डीसीए किया इन्होंने, तो ये एलिजिबल नहीं है। अब विश्वविद्यालय से कंप्यूटर साइंस में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा किए हैं, ठीक है। अब पीजीडीसी आपने किया है मान लीजिए किसी विषय में और साथ में एक स्नातकोत्तर भी किया है, तो भी आप एलिजिबल हो जाते हैं यहाँ पे। या डीओसीसी में बी लेवल का सर्टिफिकेशन है और साथ में मास्टर्स का डिग्री है, तो भी आप एलिजिबल है। सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय डीओसीसी के तरफ से सी लेवल का सर्टिफिकेशन है और उसके साथ साथ स्नातक के जो जरूरी है आपका। या एमसीए की है तीन वर्षीय छः सेमेस्टर वाला, तो भी आपका ज़रूरी है, आप ELIGIBILITY रखते हैं यहाँ पे। इसके लिए बीएड का होना ज़रूरी नहीं है कंप्यूटर साइंस में शिक्षक बनने का। तो ये तो जानकारी होगी ELIGIBILITY को लेकर, ठीक है। और जो डिप्लोमा किए थे छात्र उनके लिए भी बता दें कि यहाँ पर देखिएगा कि विश्वविद्यालय से आपका डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। डिप्लोमा आपके बारे, इसके बारे में हम लोग बहुत सारी जानकारी दी है, कई एक वीडियो बनाया है हमने आपको इसको लेकर, तो आप उन सभी ELIGIBILITY को भी देखिएगा। डिप्लोमा एलिजिबल है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर डीसीए एलिजिबल नहीं है, ठीक है। ये कंप्यूटर एप्लीकेशन हो जाता है, इसलिए यहाँ पे ELIGIBILITY कहीं भी नहीं दी गई है, इसलिए इनको यहाँ से बाहर किया गया। अब बाकी जो फैसला होगा ये आयोग लेगा और शिक्षा विभाग लेगा, जिसके लिए ये लेटर जारी किया गया है। अब देखिए एक और लेटर यहाँ पर आया है जो कि तेरह तारीख का ही अपडेट है ये, और स्पष्टीकरण मांगा गया है। ये उन छात्रों का यहाँ पे लिस्ट है जो छात्र यहाँ पे सेलेक्टेड टीचर हैं, ठीक है। और ये देखिएगा तृप्ति मौर्य, तृप्ति मौर्य जो है ये अन्य राज्य की निवासी हैं और सीटेट में इनका जो है 85 मार्क्स हैं। देखिए महिला है तो उनको आरक्षण नहीं मिलेगा BPSC के जरिए। आप लोग भले ही क्वालिफाइड अपना सर्टिफिकेट लेकर एसटीईटी का या अप्लाई जरूर किए होंगे सीटेट का, सॉरी, तो आप ELIGIBILITY रखते होंगे, लेकिन यहाँ पर आपका 90 नंबर आना as a general category student आपका होना ज़रूरी है। इसलिए इनको यहाँ से रिमार्क में लिखा भी गया कि अन्य राज्य की निवासी है और 85 मार्क्स है और कक्षा 6 से 8 में ये पढ़ा रही हैं, तो गणित विज्ञान के शिक्षक हैं, तो इनको यहाँ से जो है डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। और इसके लिए विज्ञप्ति के लिए अर्हता धारण नहीं करने के बावजूद भी आपके द्वारा आवेदन किया गया तथा आवेदन में असत्य सूचना अंकित करके विभाग को दिग्भ्रमित करने का प्रयास किया गया। ये आरोप तो लगाया जा रहा है, लेकिन ये आरोप शायद BPSC पे लगना चाहिए, क्योंकि BPSC जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर रहा था तो उस समय ये चीज़ें क्यों नहीं की गई। इतना सारा लोगों का सिलेक्शन हुआ है, ये हर आप जिला से देखिएगा तो लगभग लगभग दो सौ तीन सौ लोगों का सिलेक्शन डिसक्वालीफाई में बदला है। तो ये आयोग का गलती है, इतना सीट खाली रह गया। इस ब-, इसके बदले सप्लीमेंट्री रिजल्ट को दे देना था। यहाँ पर सप्लीमेंट्री रिजल्ट होता जो, जो कि जेन्युइन स्टूडेंट का यहाँ पर सिलेक्शन हो पाता। तो ये सारी जो है लिस्ट दिए गए हैं और इस लिस्ट में देखिएगा तो जनरली वही छात्र हैं जिनका कि टीईटी में सिक्सटी परसेंट नहीं है और वो अन्य राज्य के निवासी हैं। यहाँ पे देखिएगा तो ये एक, एक, एक पैरा दिया गया है कि एक ऐसी छात्रा है, रीना कुमारी नाम है इनका, सी टी ई टी में छियासी नंबर है, ठीक है, और ये सिक्स टू एट में पढ़ा रही हैं, ठीक है, अन्य राज्य की निवासी हैं और आवासीय और ई डब्ल्यू एस पिता के पते का होना चाहिए, जिससे इनका शादी हो गया है बिहार में और ये अन्य राज्य की हैं, तो ऐसा नहीं है, ध्यान रखिएगा। आपका शादी भले ही बिहार में हुआ है, अगर आप अन्य राज्य की हैं तो भी आप जनरल कैटेगरी में ही आएंगी, आपको यहाँ का बेनिफिट नहीं मिलेगा बिहार का। हाँ, अगर आप बिहार की बेटी होती, अन्य राज्य में चली गई हैं शादी करके, तो बिहार सरकार आपको इसका बेनिफिट मिलता, क्योंकि उस समय आपको आवासीय और ई डब्ल्यू एस या जाति प्रमाण पत्र जो भी है आप, है ना, उसका जो है आपके पिता के आधार पे बनता और आपका पिता यहाँ के रहने वाले हैं बिहार के, तो इसका बेनिफिट मिलता। तो ये एक जानकारी है ELIGIBILITY को लेकर। एक छात्रा है यहाँ पे, छात्र है यहाँ पे नवीन प्रसाद, स्नातक के पहले ही सीटेट किए हुए हैं, तो ये सिक्स टू एट के लिए है, ठीक है। तो देखिए सी टी ई टी तो भाई ज़रूरी था क्योंकि वन टू फाइव के लिए इन्होंने सी टेट दिया होगा, लेकिन यहाँ पे जो अप्लाई किए हैं ये ग्रेजुएशन के आधार पे इन्होंने अप्लाई किया होगा, इसलिए यहाँ पे इनका जो है स्नातक के बाद ये सी टेट होना चाहिए था, लेकिन जो कि ये पहले दिए हैं इसलिए ये डिस्क्वालीफाई है। नम्रता पांडे हैं एक, जो कि स्नातक कला है इनका, स्नातक आर्ट्स में है, परंतु सीटेट जो है मैथमेटिक्स साइंस में दी है, तो ये यहीं पे गलती हो गई, इनको अपने सब्जेक्ट से ही सीटेट करके देना चाहिए था। सामाजिक विज्ञान के शिक्षक यहाँ पे कैसे बनती है, ठीक है। एक सिक्स टू एट में ही लिस्ट आया है जो कि अभिषेक जी हैं, स्नातक कला परंतु सीटेट जो है गणित विज्ञान में, ये भी कॉम्बिनेशन गलत हो गया। यहाँ पे ये भी एक सेम सिचुएशन है, सेम सिचुएशन है, सेम सिचुएशन है, ठीक है। और एक है यहाँ पर कि प्रस्तुत किए गए अंक पत्र और प्रमाण पत्र में स्नातक का विषय स्पष्ट ही नहीं है, तो ये डॉक्यूमेंट्स इनका थोड़ा सा गड़बड़ है।
बीएड के बाद एक स्नातक डिग्री प्राप्त की गई है। तो बीएड के बाद स्नातक मतलब कि नाइन टू टेन के लिए तो गलत है ना। अब बीएड के बाद कैसे स्नातक, स्नातक बीएड जो होता है आपका स्नातक के आधार पे होता है और आप पहले ही बीएड किए हुए हैं, यानी कि बीएड के इनका डिग्री ही फर्जी होगा, है ना। तो ये गलती है यहाँ पे। स्नातक स्तर पर अंग्रेजी विषय ऑनर्स और सब्सिडरी विषय के रूप में पठित नहीं है। देखिएगा, स्नातक स्तर पर अंग्रेजी विषय, जो कि ये अंग्रेजी के शिक्षक हैं, तो ये ऑनर्स या सब्सिडरी में इनका ये अंग्रेजी विषय ही नहीं है, तो भाई कैसे हो जाएगा सिलेक्शन अंग्रेजी विषय के लिए। तो ये कहीं ना कहीं आयोग का भी इसमें गलती है, ऐसा नहीं है कि आयोग ने गलती नहीं किया है, आयोग का भी गलती है। पंचायत शिक्षक के पद पर कार्यरत कार्य करते हुए रेगुलर मोड पर इन्होंने बीएड किया है, ये देखिए। तो ये दोनों तरफ से जाएंगे, पंचायत शिक्षक में शिक्षक थे तो वहाँ से भी ये बाहर हो जाएंगे और ये बीएड है तो इनको सक्षमता परीक्षा दे देना चाहिए, ठीक है, तो इनको फ़ायदा हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। तीन दिन का यहाँ भी इनको समय दिया गया है कि अपने सभी प्रमाण पत्र स्व अभिप्रमाणित संलग्न करते हुए स्पष्ट करें कि आपके द्वारा जो कार्य किया गया है, क्यों ना आपको अभ्यर्थना को निरस्त करके आप पर औपबंधिक नियुक्ति पत्र रद्द कर दिया जाए और समय अवधि जवाब भी प्राप्त नहीं होने पर मना माना जाएगा कि आपको कुछ भी नहीं कहना है और इस आलोक में विभाग के द्वारा यहाँ पर अग्रतर कार्रवाई भी की जाए। तो ये एक सूचना मिली है दोस्तों यहाँ पे। तो इनको भी तीन दिन का समय दिया गया है और इनको भी तीन दिन का समय दिया गया। तो ये जानकारी थी आज के इस वीडियो के माध्यम से ELIGIBILITY को लेकर, और कौन-कौन योग्यता योग्य नहीं है ये हमने आपको बताया है इस वीडियो में। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद। वीडियो को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।